जायद में और्द एवं मूंग की उन्नत खेती और्द एवं मूंग भारत में उगाई जाने वाली प्राचीनितम फसले हैं विभिन्न फसलों के साथ एवं फसल चक्रों में उगाई जाने के कारण दलहनी फसलों में और्द एवं मूंग का प्रमुक स्थान है भारत में इनकी खेती दलहनी फसलों के कुल क्षेत रफल के लगभग 30 प्रतिशत भाग में विभिन रितू, हरीफ, रभी एवं बसंत में मैदानी क्षेतों से लेकर समुद्र तल से 1820 मीटर की उचाई तक होती है भारत में उर्देवं मूंग की खेती लगभग 60 लाग हेक्टेर में की जाती है जायद में सघन पदितियों को अपनाते हुए सिंचाई की सुविधा वाले खेतों में समय से बुवाई करके मूंग एवं उरत की अच्छी पैदावार ले जा सकती है पिछले कुछ बर्षों में मूंग एवं उरत की शीगर पकने वाली प्रजातियों के विकास होने से जायद में इसकी खेती सफलता पूर्वक होने लगी है जायद में बिमारियों का प्रकोब भी कम होता है तथा श्रीग्र पकने और अधिकुपच देने वाली रोधी प्रजातियों के साथ सगन पधतियों को अपना कर अधिकुपच प्राप्त की जा सकती है भूमी का जयन एवं तैयारी मूंग एवं उर्द की खेती विबिन प्रकार की मृदाओं में की जा सकती है लेकिन सबसे उपयक दुभूमी दो मठ होती है मूंग एवं उर्द की खेती के लिए दो-तीन हैरो लगा कर या कल्टिवेटर करके पाटा लगा देना चाहिए बुवाई से पहले खेत में पर्याप्त नमी होना आवशक है जिससे अच्छा जमाव हो सके प्रजाती का चुनाव अच्छी उपज लेने के लिए कम समय में पककर तैयार होने वाली निम्न प्रजातियां उपयुक्त रहती है मूंग की प्रजातियां उरत की प्रजातियां बुवाई का समय और्ध की बुवाई के लिए 15 फरवरी से 15 मार्श तक उपयुक्त समय है तथा मूंग की बुवाई 15 फरवरी से अप्रेल के प्रथम सप्ताह तक की जा सकती है दीर से बुवाई करने पर गर्म हवा एवं वर्षा होने से फलियों में नुकसान हो सकता है अप्रेल के प्रथम सप्ताह में बुवाई के लिए जल्दी पकने वाली प्रजाती समराथ अधिकोपियुक्त है बीज की मात्रा जायद में मूंग की 25-30 किलोग्राम तथा उर्द की 30-35 किलोग्राम प्रती हेक्टेयर बीज की आविशकता होती है बुवाई की विधी मूंग एवं उर्द की बुवाई देशली हल्द के पीछे कुडों में 4-5 सेंटीमीटर की गहराई पर करना चाहिए तथा 35 से पंक्ती की दूरी 25 से 30 सेंटीमीटर रखना चाहिए इसकी बुवाई सीट ड्रिल के द्वारा भी आसानी से की जा सकती है बीज शोधन उर्द एवं मूंग के बीजों को 2.5 ग्राम थीरम एवं 1 ग्राम कार्बेन डाजिन से प्रती किलोग्राम बीज की दर से शोधन करना चाहिए इससे प्रारंभिक अवस्था में रोक शोधक शमता बढ़ती है और बीज का जमाव अच्छा होता है एवं पौधों की संख्या में कमी नहीं होने पाती बीज उपचार उपयुक्त बीज को शोधित करने के बाद एक बोरे पर फैला कर बीज को राईजोबियम कल्चर से उपचारित करें जिसकी विधी इस प्रकार है आधा लीटर पानी में 50 ग्राम गोड़ घोल ले इस घोल में 200 ग्राम राईजोबियम कल्चर का पूरा पैकेट में आदें इस मिश्रण को 10 किलोग्राम बीज के उपर छड़क कर हलके हाथ से मिलाए जिससे बीज के उपर एक हलकी पर्द भन जाए इस बीज को छाया में 1 से 2 घंटे तक सुखाए तक पश्चात बुवाई करें उर्वरकों का प्रयोग मूम की अच्छी पैदावार के लिए प्रती हेक्टेर 10 किलोग्राम नतरजन 45 किलोग्राम फॉस्फोरस तथा 20 किलोग्राम गंधक बुवाई के समय कूडों में देना चाहिए इसी प्रकार उर्वरक की फसल में 15 किलोग्राम नतरजन 45 किलोग्राम फॉस्फोरस तथा 20 किलोग्राम गंधक प्रती हेक्टेर की दर से बुवाई के समय कूडों में देना चाहिए दलहनी फसलों के लिए फॉस्फेट पोशक तत्व की अत्यधिक आवशक्ता पड़ती है रासाइनिक और वरकों से दिये जाने वाले फॉस्फेट पोशक तत्व का काफी भाग भूमी में अनुपलब्ध अवस्था में परिवर्तित हो जाता है भूमी में अनुपलब्ध फॉस्फेट को उपलब्ध दशा में परिवर्तित करने के लिए फॉस्फेट सॉलिवलाइजिंग बैक्टिरिया PSB का कल्चर बहुत ही साहयक होता है इसलिए नाइट्रोजन की पूर्ती हेतु राइजोबियम कल्चर के साथ साथ फॉस्फेट की उपलब्ध दशा बढ़ाने के लिए PSB का भी प्रयोग करना चाहिए खर्पतवार नियंत्रन पहली सिचाई करने के बाद निकाई करने से खर्पतवार नश्ट हो जाते हैं खर्पतवारों का नियंत्रन पेंडी मैथलीन 30 EC रसाइन की 3.3 लीटर मात्रा को 600 से 700 लीटर पानी में घोल कर बुआई के बाद छिड़कने से भी किया जा सकता है आवश्यक्ता यह है कि फसल को बुआई से 40 से 45 दिन तक खर्पतवार रहित रखना चाहिए फसल सुरक्षा, मूंग एवं उर्ध दोनों फसलों में प्रायह पीले चित्रवर्ण मुजेक रोग का प्रकोप होता है इस रोग के विशानू सफेद मक्खी द्वारा फैलते हैं इसकी रोग थाम के लिए समय से बुवाई करना चाहिए पीले चित्रवर्ण से सहिशनू मुंग की प्रजातियों जैसे पंत मुंग 2, समराट एवं नरेंदर मुंग 1 तथा उर्ध की पंत U35 एवं नरेंदर उर्ध 1 की बुवाई करनी चाहिए इसके अलावा पीले चित्रवर्ण दिखते ही पौधों को उखाड कर फेक देना चाहिए सफेद मक्खी दिखने पर मिथाईल ओ डिमेटॉन 25 EC या डाई मेथाईट 30 EC की एक लीटर मात्रा प्रती हेक्टेर की दर से छिरकाव करना चाहिए इस कीट के शिशु एवं प्रोड दोनों पत्तियों पर फूलों से रश चूचते हैं जिससे पत्तियां सिकुड़ जाती हैं और फूल भी गिरने लगते हैं इसकी रोगधाम के लिए मिथाईलो डिमेटॉन 25 EC या डाई मिथोएट 30 EC को एक लीटर की दर से 800 से 1000 लीटर पानी में गोल कर छिरकाव करना चाहिए